नमस्कार दोस्तों गर्मी के सीजन में सेहत को अच्छी बनाये रखने में छाच बहुत काम की चीज होती है कुछ लोग इसे मठा भी कहते हैं ये दही को फेटने के बाद बनती है इसमें विटामिन A, B, C, E और A और K भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसलिए यदि गर्मी में इसका सेवन करे तो बाड़ी को सभी पोशक तत्व परियाप्त मात्रा में आसानी से मिल जाते है तो आई ये इस वीडियो में हम आपको बताते हैं की छाच कब पीना चाहिए और छाच पीने के क्या-क्या फैदे होते है पेट को सेहत मंद रखे पेट में भारीपन महसूस होना भूक ना लगना जलन होना या खाना ठीक से ना पचना इन सभी समस्याओं को छाच दूर कर सकता है इसकी लिए आप भूना हुवा जीरा, काली मिर्च का चूर्ण और सिंधा नमक छाच में मिलाकर इसे पी जाए पेट से जूड़ी सभी बिमारियों में आराम मिलेगा इम्म्यूनिटी पावर बढ़ाए चाच आपके सरीर की रोग प्रतिरोधक छमता यानि इम्म्यूनिटी पावर बढ़ाने का काम भी करती है दरसल यह प्रोबायोटिक्स करने में सक्षम होती है यह सरीर में आत के विकास को बढ़ाती है इससे आपकी बोड़ी की प्रतिरक्षा भी बढ़ती है वजन कम करे यदि आप अपना वजन कम करने की सोच रहे हैं तो रोजाना चाच पीना शुरू कर दे इसमें मौजूद तत्व एक तरह से फैट बर्नर का काम करते हैं इसे पीकर आप मोटे भी नहीं होते हैं क्यूंकि इसमें कैलोरी और फैट की मात्रा बहुत कम होती है हड्डिया मजबूत करें छाच में कैलसियम भरपूर मात्रा में होता है इसका सेवन कर आप अपनी हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं इसे रोज पिया जाये तो औस्टियो पोरोसिस नामक बिमारी भी नहीं होती है डी हाइड्रेशन से रोके गर्मी में डी हाइड्रेशन एक बड़ी समस्या होती है छाच पीकर आप पानी की कमी को पूरा कर सकते हैं इससे आप बिमार भी नहीं होते हैं और आपको ढेरो पोशक तक्त्व भी मिल जाते हैं छाच पीने का सही समय भोजन करने के बाद होता है यदि आपको एसीडिटी की समस्या रहती है या पेट में सूजन से महसूस होती है तो छाच पीकर रहत पाई जा सकती है दरसल छाच मसालों के प्रभाव को कम कर सरीर को प्रोटीन प्रदान करती है तो दोस्तों ये थे छाच के कुछ बेतरीन फैदे वैसे तो बजार में भी छाच मिल जाती है लेकिन यदि आप घर पर बनाई ताजी और सुद्ध छाच पीए तो ये आपको और भी ज्यादा लेगी इस तरह की और हेल्च संबंदित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद